Hello everyone, welcome to my channel logic Pathshala. तो देखिए आज अप्रैल का जो है वो लास्ट दिन है अप्रैल महीने का। तो जितने भी अप्रैल महीने के महत्वपूर्ण दिवस हैं वो सभी आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो ये सा ये जो वीडियो है वो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि दिवस से क्वेश्चन जो है वो ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं है जहाँ से दिवस से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि april month के कौन कौन से महत्वपूर्ण दिवस है और वो क्यों मनाए जाते हैं, ये भी आपको थोड़ा सा इसके बारे में पता होना चाहिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, because आपके लिए वीडियो बनाई जा रही है। तो देखिए april month के अगर हम बात करें सबसे फर्स्ट दिवस की, पहले नम, पहले कौन सा दिवस हम पढ़ेंगे, तो देखिए फर्स्ट नंबर पर हमारा क्या है, फर्स्ट अप्रैल को यानी एक अप्रैल को मनाया जाता है उड़ीसा स्थापना दिवस, या इंग्लिश में कहें तो उड़ीसा फाउंडेशन डे। कौन से दिन मनाया जाता है? फर्स्ट अप्रैल को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है इसके बारे में पढ़ें कि उड़ीसा स्थापना दिवस सन 1936 से एक अप्रैल को मनाया जाता है, यानी जब स्टार्टिंग इसकी हुई थी तो 1936 से हुई थी। एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा को स्वतंत्र प्रांत के रूप में घोषित किया गया था। और उड़ीसा को और भी कई नामों से जाना जाता है। तो उड़ीसा के जो प्राचीन नाम थे वो कौन-कौन से थे? कलिंग, उत्कल, उद्र। ये आप याद रख सकते हैं कि हिस्ट्री में ही पूछा जा सकता है कि भाई कलिंग का जो नवीनतम नाम क्या है या फिर उड़ीसा का प्राचीनतम नाम क्या है। तो देखिए उड़ीसा स्थापना दिवस क्यों मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन एक अप्रैल के दिन उड़ीसा जो है वो एक अलग ही स्वतंत्र प्रांत यानी एक अलग राज्य के रूप में घोषित किया गया था। तो हर साल एक अप्रैल के दिन ये उड़ीसा फाउंडेशन डे मनाया जाता है। इम्पॉर्टेंट है, सारे ही दिवस बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। नेक्स्ट है हमारे पास सेकंड जो दिवस है वो है विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस। ये मनाया जाता है सेकंड ऑफ अप्रैल को, यानी वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे। याद रखना है सेकंड अप्रैल को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 2007 में 2 अप्रैल के दिन को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस घोषित किया था और नीला रंग जो है वो ऑटिज्म का प्रतीक माना गया था। तो यह जागरूकता फैलाने के लिए ऑटिज्म के बारे में अवेयरनेस के लिए इस दिन को मनाया जाता है। सेकेंड अप्रैल के दिन मनाया जाता है, तो बहुत आपको याद ज़रूर रखना है। थर्ड को हम देखते हैं। थर्ड पे हमारे पास क्या है, पाँच अप्रैल, यानी पाँच अप्रैल के दिन कौन सा दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय समुद्री दिवस, जिसे इंग्लिश में कहते हैं नेशनल मैरीटाइम डे। साइड में मैंने आपके लिए सभी चीज़, सभी जो दिवस हैं उन सभी के पिक्चर्स भी लगा रखी है, तो आप यहाँ से भी थोड़ा सा आप देख सकते हैं, आपको क्या होगा ना, देखिए पिक्चर्स वगैरह लगाने से काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव इफेक्ट क्रिएट होता है, ओके, और आपको पढ़ने में भी मज़ा आता है। तो पढ़िए, लेकिन अच्छे से पढ़िए। तो फाइव अप्रैल के दिन राष्ट्रीय समुद्र दिवस मनाया जाता है। समुद्र के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है, यानी समुद्र से रिलेटेड जो भी बातें हैं उन सभी बातों को लोगों तक पहुंचाने के लिए पाँच अप्रैल के दिन नेशनल मैरीटाइम डे मनाया जाता है। नेक्स्ट दिवस है छः अप्रैल। छः अप्रैल के दिन मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, यानी इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे। काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनते हैं कि इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे किस दिन मनाया जाता है, तो दिन याद रखना है छः अप्रैल। क्यों मनाया जाता है वो भी देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष 6 अप्रैल को विकास एवं शांति के लिए विभिन्न देशों के मध्य खेलों द्वारा सांस्कृतिक व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विकास तथा शांति के उद्देश्य से मनाया जाता है। इतना लंबा चौड़ा लिखा है, लेकिन एक बात ध्यान रखना, पूरे विश्व भर में खेलों की तरफ लोगों को आकर्षित करने के लिए, उनके मतलब उनकी इम्पोर्टेंस बताने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस जो दिवस है इसको मनाया जाता है। तो बस आपको दिवस याद रखना है कौन सा है, अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, और डेट क्या है इसकी, सिक्स ऑफ अप्रैल। आगे नेक्स्ट दिवस देखते हैं, सेवेंथ ऑफ अप्रैल दिया गया है। सेवेंथ ऑफ अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है वर्ल्ड हेल्थ डे किस दिन मनाया जाता है, सेवेंथ अप्रैल को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य होता है विश्व में, दुनिया भर में लोगों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करना इसका उद्देश्य होता है, जिससे स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को आपसी सहयोग से दूर किया जा सके। यानी सभी को हेल्थ के बारे में क्या किया जाता है, अवेयरनेस किया जाता है, अवेयर किया जाता है कि आप अपनी हेल्थ का ध्यान किस तरीके से रख सकते हैं, क्या-क्या आपको इसके लिए करना चाहिए। तो पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाती है और सिक्स सेवेंथ ऑफ अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस। नेक्स्ट हमारे पास है ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस, यानी international day of human space flight. इसे मनाया जाता है 12 अप्रैल के दिन। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि देखिए 12 अप्रैल को यूरी गागरिन, सबने नाम सुना होगा यूरी गागरिन का, इनके द्वारा मानव की पहली अंतरिक्ष उड़ान भरी गई थी। यानी जो पहली अंतरिक्ष उड़ान करी हुई थी वो 12 अप्रैल 1961 को भरी गई थी। तो इस दिवस को यानी इस दिन को याद करने के लिए हर वर्ष 12 अप्रैल को ये दिन जो है वो मनाया जाता है। तो स्पेस से रिलेटेड है।
ध्यान रखना है क्वेश्चन। आगे हम बढ़ते हैं ट्वेल्व ऑफ अप्रैल के बाद देखिए थर्टीन और अप्रैल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखने के लिए जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस मनाया जाता है। जलियांवाला बाग के बारे में सभी ने सुना होगा कि काफ़ी ज़्यादा उस दिन हत्याएं हुई थी जनरल डायर द्वारा। पंजाब के अमृतसर जिले में निहत्थे लोगों पर गोलियां चला दी गई थी। उस दिन काफ़ी ज़्यादा बेकसूर लोग मारे गए थे। इस दिवस को याद रखने के लिए तेरह अप्रैल को प्रति वर्ष जो है जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस मनाया जाता है। और ये जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था ये तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था। तो तेरह अप्रैल डेट याद रखनी है, जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस। अगले आगे देखते हैं तो फोर्टीन ऑफ अप्रैल को अंबेडकर जयंती मनाई जाती है। हाल ही में अंबेडकर जयंती फोर्टीन अप्रैल को मनाई गई। तो ध्यान रखना है क्योंकि अंबेडकर जी ने देखिए काफ़ी ज़्यादा भारतीय संविधान में योगदान दिया था। उनकी वजह से ही जो निम्न वर्ग के लोग हैं उनको आगे लाए, उनको आगे लाया गया। तो उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया था संविधान के लिए। तो उनकी जयंती के रूप में प्रत्येक वर्ष चौदह अप्रैल को अंबेडकर जयंती मनाई जाती है। काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में भी अंबेडकर जयंती से क्वेश्चन आ जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं कौन सा दिवस है भाई। सत्रह अप्रैल है। अगला सत्रह अप्रैल को मनाया जाता है विश्व हीमोफीलिया डे। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? World haemophilia day. Haemophilia एक तरह की बीमारी है, एक तरह की डिसीज़ है। क्या है इसमें कि जो ब्लड है हमारा, मान लीजिए आपके शरीर के बाहर चोट लग गई तो आपका जो ब्लड है वो रुकता नहीं है, वो बहता रहता है। उस डिसीज़ को हम क्या कहते हैं? हीमोफीलिया कहते हैं। तो इसी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए प्रतिवर्ष सत्रह अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है, ताकि लोगों को पता सके, पता चल सके इस रोग के बारे में, ताकि वो इसका उपचार भी सही समय पर ले सकें। आगे देखते हैं सेवनटीन ऑफ अप्रैल के बाद आता है अगला दिवस eighteen of April. Eighteen of April को मनाया जाता है विश्व विरासत दिवस यानी वर्ल्ड हेरिटेज डे। ये क्यों मनाया जाता है? जो हमारी विरासत है देखिए उसको सुरक्षित और संभाल कर रखने का उद्देश्य हमारा ही है। जैसे आप साइड में पिक्चर्स देख रहे हैं, ताजमहल है और भी बहुत है, मतलब जितने भी जो हेरिटेज साइट्स हैं जो हमारी विरासत में अभी तक हमारी चल रही हैं, उनको सुरक्षित रखने का जिम्मे किसको है? हमारा सभी का है। तो इसी को याद में रखते हुए कि हमें उसे सुरक्षित और संभाल कर रखना है, तो प्रत्येक वर्ष 18 अप्रैल के दिन विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है। आगे चलते हैं, आगे अगला दिवस है 22 अप्रैल का। 22 अप्रैल के दिन मनाया जाता है पृथ्वी दिवस। ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जा रहा है, बहुत बार आप देखोगे एग्जाम में पूछा जाता है इस क्वेश्चन को, पृथ्वी दिवस यानी अर्थ डे किस दिन मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल के दिन अर्थ डे मनाया जाता है। और इस बार की जो थीम थी वो थी क्लाइमेट एक्शन। आप इसकी थीम भी याद रखें क्योंकि ये थीम से भी क्वेश्चन बहुत पूछा गया है।
तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, वो इसको क्यों मनाया जाता है? तो देखिए इसे दुनिया भर में पर्यावरण संरक्षण में समर्थन प्रदर्शित करने के लिए आयोजित किया जाता है। यानी आप पर्यावरण को सुरक्षित रखें, उसे साफ रखें, इसके लिए लोगों को जागरूक किया जाता है और इसलिए क्या मनाया जाता है, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल के दिन मनाया जाता है। आगे चलते हैं, देखते हैं अगला क्या है, तेईस अप्रैल। तेईस अप्रैल के दिन मनाया जाता है विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट डे, यानी world book and copyright day मनाया जाता है। इसके द्वारा इंसान और किताबों के बीच की दूरी को समाप्त किया जाता है, यानी हम बुक की तरफ अट्रैक्ट हों, उनको पढ़ें, उनके बारे में जानें, उनको अच्छी तरह से यूज़ करना सीखें, इसलिए तेईस अप्रैल के दिन इस दिवस को मनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा दिवस है, 25 अप्रैल। 25 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस, यानी वर्ल्ड मलेरिया दिवस डे जो है मनाया जाता है 25 अप्रैल को। मलेरिया आप सभी जानते होंगे बहुत एक जानलेवा बीमारी होती है जो मच्छर के काटने से होती है। तो लोगों को जागरूक किया जाता है मलेरिया के लक्षण क्या हैं, उसका उपचार आप कैसे कर सकते हो, पूरी जानकारी लोगों को दी जाती है, उन्हें जागरूक किया जाता है। अगर बात करें तो मलेरिया की, मलेरिया जो है वो मादा एनिफिलिस यानी जो फीमेल एनिफिलिस है उस मच्छर के काटने से होता है और पहली बार इसकी खोज की थी डॉक्टर रोनाल्ड रॉस ने, इसकी खोज की थी। तो प्रतिवर्ष 25 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, विश्व मलेरिया दिवस, याद रखना है बिल्कुल। नेक्स्ट देखिए 25 अप्रैल को एक और दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस यानी इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेटिव डे। ये दिवस संयुक्त राष्ट्र में सदस्य राज्यों के प्रतिनिधियों और प्रतिनिधियों की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। यानी जो संयुक्त राष्ट्र में सदस्य हैं उनकी क्या-क्या भूमिका है उसके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं तो 27 अप्रैल आता है। 27 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व ग्राफिक्स डे यानी वर्ल्ड ग्राफिक्स डे मनाया जाता है। इस दिन दुनिया भर में संचार डिज़ाइन और इसकी भूमिका को पहचानने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। ग्राफिक्स होता है ना, डिज़ाइन वगैरह जो किए जाते हैं कंप्यूटर पे, तो उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए 27 अप्रैल को विश्व ग्राफिक्स डे मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या है, 29 अप्रैल आ जाता है। लास्ट है 29 अप्रैल अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस। काफ़ी ज़्यादा आपने यूट्यूब पे भी देखा होगा, बहुत सारी इंटरनेशनल डे पे डांस की वीडियोस बना के लोगों ने डाली हैं, जो, जो क्यों डाली हैं, ताकि इसको प्रमोट करने के लिए, लोगों को बताने के लिए कि डांस इंपॉर्टेंट है हमारी लाइफ में। क्यों मनाया जाता है, तो देखिए ये दिन की शुरुआत हुई थी 29 अप्रैल 1982 से इस दिन की शुरुआत हुई थी। एक महान रिफॉर्मर जिनका नाम था जीन जॉर्ज नॉर्वे, उनके जन्म की स्मृति में इस दिवस को मनाया जाता है। तो याद रखना है 29 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, इंटरनेशनल डांस डे।
तो हमारी जो वीडियो है वो समाप्त होती है। जितने भी अप्रैल के महत्वपूर्ण दिवस थे, किस दिन मनाए जाते हैं, क्यों मनाए जाते हैं, वो सभी हमने पढ़ लिया। तो ज़रूर देखिएगा वीडियो, बहुत इंपॉर्टेंट है। काफ़ी ज़्यादा दिवस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हर मंथ के लास्ट डे को उस मंथ में कौन-कौन से दिवस होते हैं, इन सब की वीडियो आपको मिल जाएगी। तो आज की वीडियो समाप्त होती है। कल से नई हमारी मई के current affairs शुरू हो जाएंगे, तो बिल्कुल वीडियो देखने ना भूलिएगा और पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना है। Thank you so much.